बिहार के सहरसा जिले में एक ऐसा गाउं है जहां लोग चोडों के आतंग से परिशान होकर गाउं के चप्पे चप्पे पर CCTV केमरा लगवा लिया है गाउं के अधिकांस लोग अन्य सहरों में रहते हैं CCTV लग जाने से अब वो अपने मोबाइल से घर की निगरानी कर पाते हैं पुलिस ने भी गडामीनों की इस पहल की सराहना किया सहरसा जिले के बंगाउं थाना छेत्र के बंगाउं दक्षिनी पंचायत अब CCTV केमरा से लेस है गाउं के चौक चौड़ाहे से लेकर घर का लगभग हर दरवाजा CCTV कैमरे की जद में है बिहार के इस गाउं में चोड़ों के आतंग से परिसान होकर गाउं के लोगों ने चपपे चपपे पर CCTV कैमरा लगवा लिया गाउं के अधिकांस लोग अन्य सहरों में रहते हैं CCTV लग जाने से अब वो अपने मोबाइल से ही घर की निगरानी कर पाते हैं गाउं के लगभग हर दरवाजे और दिवारों पर लिखा है सावधान आप CCTV के निगरानी में है गाउं के मुखिया सहीत आम लोगों का कहना है कि गाउं में आये दिन चोरी की घटना हो रही थी इससे परिसान होकर ग्रामीनों ने जन सहयोग से चंदा कर गाउं में जगा जगा CCTV कैमरा लगवाया इतना ही नहीं CCTV कैमरे को इंटरनेट के माध्यम से मोबाइल से भी कनेक्ट किया गया है जिससे दिल ली मुंबई में रहते हुए भी लोग अपने घड़ों की निगरानी कर पाते हैं गाउं में फिलहाल दो दर्जन से अधिक CCTV कैमरा लगाया गया है जिसका कंट्रोल रूम भी गाउं में ही बनाया गया है कंट्रोल रूम में सिफ्ट के अनुसार लोग मोनीटरिंग करते रहते हैं इस दोरान अगर किसी भी प्रकार का अंदेशा होता है तो ग्रामीन एक दुसरे को सूचना देकर सतर्क कर देते हैं ग्रामीनो का मानना है कि जब से गाउं में सिसी टीवी लगा है तब से चोरी की घटना नहीं हो रही है वहीं अस्थानिये पुलिस का भी कहना है कि ग्रामीनो को सिसी टीवी लगाने के लिए प्रेडित किया जा रहा है ताकि इस तरह की कोई घटना होने पर अनुसंधान करने में CCTV की मदद मिल सके पुलिस भी ग्रामीनों के इस पहल की सराहना कर रही है लाइब सिटीज से रिदेश सर्मा की रिपोर्ट